नमस्कार, आप देख रहे हैं FilmiBeat. फिल्म इंडस्ट्री छोड़ने के बाद Sana Khan का आया है पहला सोशल मीडिया पोस्ट, जिस पर वो मेकअप को लेकर हो रही हैं ट्रोल। Bollywood एक्ट्रेस Sana Khan ने फिल्मी दुनिया को अलविदा कह दिया है। बीते दिनों उन्होंने सोशल मीडिया पर यह पोस्ट किया और बताया फिल्म इंडस्ट्री छोड़ने का रीजन। उन्होंने अपना ये रीजन दिया है धर्म को लेकर। उन्होंने अपने इंस्टाग्राम से सभी पुराने पोस्ट्स को डिलीट कर दिया है। हाल ही में सना ने एक पोस्ट शेयर किया जिस पर यूजर्स उन्हें ट्रोल करते नजर आ रहे हैं। फिल्म इंडस्ट्री छोड़ने के बाद Sana Khan ने इंस्टा पर एक वीडियो शेयर किया है। इस वीडियो में सना ने इस्लाम को लेकर बातचीत की है। वीडियो में सना हल्के मेकअप के साथ प्रिंटेड दुपट्टे में नजर आई, लेकिन सना का ये लुक यूजर को रास नहीं आया। आप देख सकते हैं क्या लिखा है यूजर ने। फिल्म इंडस्ट्री को छोड़ने के बाद जहां कई लोग सना की तारीफ कर रहे हैं, तो वहीं पर कई लोगों ने इसे लेकर उन्हें ट्रोल भी करना शुरू कर दिया है। उनकी हालिया वीडियो कमेंट करते हुए एक यूजर ने लिखा कि क्या कुरान में मेकअप की अनुमति दी गई है। हालांकि यूजर के इस कमेंट पर सना ने कोई रिप्लाई नहीं दिया, लेकिन उनके फैंस इस पर कमेंट करने वालों की क्लास लगा दी। इंस्टाग्राम पोस्ट पर लिखकर इंडस्ट्री को छोड़ने का ऐलान किया था। उन्होंने पोस्ट में लिखा था, भाइयों और बहनों, आज मैं अपनी जिंदगी के एक अहम मोड़ पर आपसे बात कर रही हूँ। मैं सालों से showbiz की जिंदगी गुजार रही हूँ और इस अरसे में मुझे हर तरह की शोहरत, इज्जत और दौलत अपने चाहने वालों की तरफ से नसीब हुई, जिसके लिए मैं शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने लिखा कि अब कुछ दिन से मुझ पर यह एहसास कब्जा जमाए हुए है कि इंसान के दुनिया में आने का मकसद क्या सिर्फ ये है कि वो दौलत और शोहरत कमाए? क्या उन पर यह फर्ज आयद नहीं होता कि वो अपनी जिंदगी उन लोगों की खिदमत में गुजारे जो बेसहारा और बेआसरा हैं? क्या इंसान को ये नहीं सोचना चाहिए कि उसे किसी भी वक्त मौत आ सकती है और मरने के बाद उसका क्या बनने वाला है? इन दो सवालों का जवाब मैं मुद्दत से तलाश कर रही हूँ। खासतौर पर इस दूसरे सवाल का जवाब कि मरने के बाद मेरा क्या बनेगा, इस सवाल का जवाब जब मैंने अपने मजहब में तलाश किया तो मुझे पता चला कि दुनिया की ये जिंदगी असल में मरने के बाद की जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए है और वो इससे सूरत में बेहतर होगी। इसीलिए मैं आज ये ऐलान करती हूँ कि आज से मैं अपनी showbiz जिंदगी को छोड़कर इंसानियत की खिदमत और अपने पैदा करने वाले के हुक्म पर चलने का पक्का इरादा करती हूँ। तमाम भाइयों और बहनों से दरख्वास्त है कि वो अब मुझे showbiz के किसी काम के लिए दावत ना दे। बहुत बहुत शुक्रिया। और अब वो हो गई ट्रोल। वेल, आपको बता दें, सना अपने स्टाइलिश अपीयरेंस के लिए भी काफ़ी ज़्यादा जानी जाती हैं और वो काफ़ी स्टाइलिश नजर आती थी हर इवेंट पर। फिलहाल आप क्या कहेंगे सना के इस पोस्ट पर, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो में बस इतना ही।